हुआ गाइस गुद मॉर्निंग दोस्तों मैं आज एक बहुत सुन्दर जिसको हमने बहुत साई बनाने की कोसिस की है दोस्तों इसका नाम जो है ना फाइकस रिलेजियोसा देख रहे हैं फाइकस है इसको मैंने इस मदर प्लांट से आप देख सकते हो जदें भी यह वान टू तो ठीए कि दर रखा हुआ इसी मदर प्लांट से मैंने कटिंग करके बहुत सब्सक्राइब की कोसिस की है कि मैंने इसी से बहुत सब्सक्राइब दोस्तों यह ना दिसमबर का मैना है आज 15 तारीक हो गई है और दिसमबर का मैना होने के बाब जूद भी आप देख सकते दो ici कितना का जबंदी होता है जुए म्मदल सबस्क्राइब कोता है सकते हो कि इसमें जो है ना इसकी जो पर है इसमूध ओंधि मौती होती है उलग बहुत होती है इसको आप कहीं से भी कट करोगे तो काफी मिल्क जैसा गड़ा-गड़ा ससी गम जैसा इसमें से निकलता यह इसकी वह क्वालिटी है कि पानी के घर मात्रा कभी कम भी मिलती है दोस्तों तो यह मरता नहीं है बहुत हाड़ी प्लांट होता है और इसके बार दोस्तों जो है इसको जो हैना हम कोई भी रूप दे सकते हैं इसको तार से बांद के हमने काफी यह दोस्तों मैंने एक लाइं कंडिशन में बनाया है इसको लेटे वे तेखिए बिल्कुल ड्राई है अभी में सर्दियां है तो पानी बिल्कुल भी नहीं डालूँगा जब इसका जो हैना वन थर्ड जो हैना यह स्वाइल का सर्फेस है जब ड्राई हो जाएगा तो उसके बाद हम इसको वाट्रिंग करेंगे एक काफी हाड प्रूनिंग मैंने इसमें कर रखी है यह देखिए दोस्तों अभी में इसको ऐसे करके इसको ऐसे ऐसे उठाएंगे अभी आप हैं यह इसमें काफी अच्छा चला है दोस्तों यह मेरा करीश सिक्समंट का प्लांट मैंने जुलाई में इसको तयार करने बनाया था और काफी अच्छा चलना इसके साथ साथ में मैंने दोस्तों यह आपको और दिखाते हैं यह देखी दोस्तों यह छोटे से मैंने उसमें इसके कितना आप देख सकते हो यह मैंने एक साइड लगाया एक साइड मैंने इसलिए लगाया है कि इसको जो है इधर जब इसकी रूट आएंगी तो यह काफी इसको स्पेस डूट डबलब करने के लिए स्पेस मिल जाएगा यह देखिए दोस्तों काफी अच्छा चला है यह छे आठ महीने में यह काफी अच्छा हो जाएगा और बहुत साइज इतनी पुरानी होगी दोस्तों वह उतनी ही खुबसूरत बनती चली जाती है दिखिए एक अधर प्लांट आपको और दिखाते हैं यह दिखिए इसको मैं मिट्टी है इसकी मिट्टी हर बोंसाई की मिट्टी में मैक्सिमम जो है ना क्योंकि इसको हम लोग कोसिस करते हैं कि बड़े प्लांट को एक ड्वार्फ रूप देने के लिए हमें इसको एक राइगिस्तान का माहुल तैयार किया जाता मिट्टी में डेगिस्तान में आप के हो कि पानी की नातरा बहुत कम होती है जड़ां बहुत मौटि हो जाते हैं एक आप देखा की को अजैềी देख रहा है ये देखिये ये दो cabin सब कि इसकी जो इना दॉटे लेकिन दिन दोस्तों कितनी मोती मोती मिरत यह मेरा मदर प्लॉंट था है जय सको बाद में इतनाami इसको भॉंसाई बनाएंगे इस सबसे अच्छे इसको भी दोस्तों प्रूनिंग करनी है लेकिन मैं अभी प्रूनिंग नहीं करूँगा थोड़ा सा इसके रूट और हो जाए देख लिए दोस्तों यह देखिए तो होता यह है कि जैसे यहां से यह दिखिए यह रूट इसको कर लेते हैं और इसको बहुंसाई की मिट्की के बारे मैंने बताया है अब इसको परसेंट है कि इसमें करीब सिक्सेंट जो हो आना वो ड्राइविक की वह रखते हैं इसमें गॉस्तों जो है ना चुटे-चुटे हो इसमें लेते हैं जो है न वो थोड़ा सा जब पानी उसमें डालते हैं तो गर्मी जब बहुत ज़्यादा पढ़ती है पॉट से गरम वह जाता तो ब्रिक्स जो है न उसकी जड़ों को जो है न चोटे-चोटे ब्रीक्स के पार्टिकर्ट औरूट को जो जाना ठंडक मुझा आते हैं दोस्तों इसके बाद दोस्तों इसको हम खाद के बारे बात करते हैं इसमें रेगुलर खाद दे जाती है आप दोस्तों देख रहेगी छोटा पौदा होने के बार अगर हम इसको खाद प्रॉपर नहीं देंगे तो फिर यह पौदा जो है ना वीग पढ़ जाएगा और बहुत अच्छ इसमें वह ना इट्रोजन बहुत चीजों की मात्रा इसमें कम नहीं इसमें माइक्रो न्यूट्रियों भी डाले जाते हैं क्योंकि बहुत पीडिये का जहना ड्राई रहता है नीचे से तो इसमें हमको पौदों को सभी जोईना नीट्रेस्टन और पोटेशियम और नाइट पूरेख इसमें झाली करें करने इसमें की बात चुस्ति इसमें सबसे की आओफ तक है कि बहुत होता इसकी जो टिस पर आसपइडर का अपना पोरा एक नैस्ट ऐसा बना लेती है और वो पूरा हमारी जो टिप्स है उसको खराब कर दे तो इसके लिए दोस्तों हम लोग जो है ना इसकी जो बॉन बनाते हैं तो उसमें हम बॉन मील का इस्तमाल उसमें जो है ना हम नीम की नीम केक होती हैं उसका इसका इस्तमाल जरूर करते हैं और इसके लिए मार्केट में तीन चाहता रहते हैं अगर मालीजे एक एमेल हमने वो लिया है हार्स वालूसन कंसर्टेटर तो उसमें हंडेट एमेल हम बाटर में इसी लिए जो ना टेन एमेल जो ना एक हजार लीटर पानी मिला के उसमें से थोड़ी आदी चम्मक जो है ना हम कास्टिंग सोड़ा कपड़ा दोलते वह वाला प पैचेज आ जाते हैं ज़्यक्ली यक्न्रा सोता है यह इसमें थुड़का मैं हैं नीचे कुछ देख रहा है यह इस पर वाइट वाइट पैचे जा जा जाते हैं उसको फंड बोलते हैं तो दोस्तों पहले में इसकी जड़ों में फंग्द जाना जैसे साफ हैं ऐंटि इसके बाद दोस्तों इसमें वाटरिंग आप चूप मेने बोला सबूलेंट प्लांट है इसमें सीवन जैसा दूट जैसा अंदर जैसी काटने में निकलता तो इसमें वाटरिंग का में जिसे ज्यान ये ज़िए सद्धियों में 15 दिन में एक वाटर डालेंगे और गर्मियों में जाना दो दिन छोड़के तीम दिन छोड़के जब उपर की सर्फेस इल्या वन था राई हो जाएगी उसके बाद दोस्तों इसमें पानी दिया जाता है तो इसकी बहुंसाई इतनी खुशुदत बनती है आप फोड़ा सब भी केर करोगे तो इसकी बहुंसाई का एक ने लग रहा है अगर आप लोगों को कोई इसमें क्यूरी कोई आपको पसंद ना हो या कोई इसमें सुझाव है दोस्तों तो मुझे जरूर दीजिएगा और मेरा चैनल सम्यक टैरिस गार्डन को सब्स्राइब जरू करें दोस्तों लाइक करें और हमारे चैनल को ज्यादा से सेयर करें धन्नवाद